नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, vdo re exam date घोषित कर दिया गया है। आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस जारी करके बता दिया गया है कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, किस तारीख को होगा और किस दिन होगा, इन सब के बारे में बता दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे और साथ में दोस्तों देखेंगे कि vdo re exam की तैयारी कैसे करें। अब आपके पास जितना भी समय बचा हुआ है इसमें तैयारी कैसे करें इसके बारे में बात करेंगे और साथ में पिछला Cut-off क्या था इसे भी देखेंगे और साथ में इसका Exam Pattern भी देखेंगे, इसमें कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, कितने नंबर का होता है, कितने विषय पूछे जाते हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग होता है या फिर नहीं होता है, इन सभी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो सूचना दी गई है इसे देख लेते हैं। इसमें लिखा गया है दोस्तों, आयोग के विज्ञापन संख्या जीरो दो परीक्षा 2018 सम्मिलित ग्राम पंचायत अधिकारी एवं ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2018 से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि प्रश्नगत विज्ञापन की पुनर्परीक्षा का आयोजन दिनांक 26 जून 2023 दिन सोमवार एवं दिनांक 27 जून 2023 दिन मंगलवार को आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। तो यहाँ पर 26 जून 2023 एवं 27 जून 2023 को पुनर्परीक्षा का आयोजन किया जाना प्रस्तावित है। एग्जाम डेट यहाँ पर आप लोग अपना देख सकते हैं। अब आगे दोस्तों बात कर लेते हैं तैयारी कैसे करें। अगर आज से देखा जाए दोस्तों तो लगभग तिरपन दिन शेष बचा हुआ है। इतने दिनों में vdo re exam की तैयारी कैसे करें इसके बारे में बात कर लेते हैं और साथ में दोस्तों पिछला Cut-off क्या था इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसका Exam Pattern यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस एग्ज़ाम में हिंदी से 50 प्रश्न पूछा जाएगा, रीजनिंग से भी 50 प्रश्न पूछा जाएगा, जीके जीएस और करंट अफेयर से भी 50 प्रश्न पूछा जाएगा। इस प्रकार से कुल 150 प्रश्न पूछा जाएगा। दो घंटे का समय दिया जाएगा और टोटल मार्क्स की बात करें, टोटल नंबर की बात करें तो 300 नंबर का पूरा पेपर होगा और इसमें एक बटा दो का नेगेटिव मार्किंग भी होगा, एक बटा दो का नेगेटिव मार्किंग भी इसमें होगा। तो ये इसका पूरा Exam Pattern है। बात कर लेते हैं दोस्तों तैयारी कैसे करें। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करें हिंदी की, तो हिंदी को दोस्तों आपको टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करना है। सबसे पहले तो टॉपिक वाइज आपको पढ़ना है। 50 प्रश्न इसमें पूछा जाएगा। प्रतिदिन आपको टॉपिक वाइज एक एक टॉपिक को सिलेक्ट करना है, उसको पढ़ना है, जो व्याकरण है व्याकरण को अच्छे से पढ़ना है, उसका नियम पढ़ना है और उसी की प्रैक्टिस भी करना है। कहने का मतलब ये है कि टॉपिक वाइज आपको पढ़ना है और प्रैक्टिस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस पर आपको फोकस करना है। बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग में दोस्तों सबसे ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि रीजनिंग दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा आपके एग्ज़ाम के लिए। रीजनिंग में आप 50 में 50 नंबर ला सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आज से ही आपको लगातार प्रैक्टिस करना पड़ेगा, एक एक टॉपिक वाइज आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक आपको रीजनिंग की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यदि आपको 50 में 50 नंबर लाना है या 50 में 50 प्रश्न आपको सही करना है तो आपको आज से ही प्रैक्टिस इसकी शुरू कर देनी चाहिए। बिना प्रैक्टिस के दोस्तों आप रीजनिंग नहीं कर सकते हैं, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। आपको ध्यान में रखना है हिंदी और रीजनिंग दोनों की अच्छे से आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। बात करें जीके जीएस की और करंट अफेयर की, तो आप पहले प्रीवियस ईयर के पेपर को हल कर लीजिए, देख लीजिए किस किस टॉपिक से जीके जीएस पूछे जाते हैं, करंट अफेयर किस किस क्षेत्र से पूछे जाते हैं, तब उन क्षेत्रों को, उन क्षेत्र से संबंधित टॉपिक को अच्छे से आप लोग टॉपिक वाइज कवर करिए और उनकी प्रैक्टिस करिए। कुल मिलाकर दोस्तों आपको प्रैक्टिस पर ज़्यादा फोकस करना है। Hindi, reasoning, GK GS, current affair, ये सभी दोस्तों आपको प्रैक्टिस पर ज़्यादा फोकस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना है, क्योंकि जो भी समय आपके पास बचा हुआ है ये बहुत ही अच्छा समय आपके पास है, पर्याप्त समय आपके पास है। ऐसा नहीं है कि आपके पास समय अभी नहीं है, आप पहले से भी कुछ ना कुछ पढ़ते आए हैं और काफ़ी लंबे समय से आप इंतज़ार भी कर रहे थे, इसलिए अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा केवल प्रैक्टिस पर फोकस करना है और कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिन्हें आपको पढ़ना है और उनकी प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो सभी विषय को syllabus के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज आपको पढ़ना है। यहाँ पर डेढ़ सौ प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, दो घंटे का समय दिया जाएगा। एक प्रश्न दोस्तों दो नंबर का होगा, डेढ़ सौ प्रश्न है तो ये पूरा तीन सौ नंबर का होगा। इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है। एक बटा दो का नेगेटिव मार्किंग भी होगा, इसे भी आपको ध्यान रखना है। इसलिए आप लोग प्रैक्टिस ज़रूर करिए। रीजनिंग की खास करके आपको प्रैक्टिस करना है। पचास में पचास नंबर, पचास में पचास प्रश्न आपको सही करना है तो आपको रीजनिंग की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। पचास प्रश्न है लेकिन ये सौ नंबर का होगा, ये भी पचास प्रश्न है, ये भी सौ नंबर का होगा, और यहाँ पर जीके जीएस करंट अफेयर ये भी सौ नंबर का होगा, लेकिन प्रश्न इसमें पचास ही पूछा जाएगा। हिंदी में पचास, रीजनिंग में पचास, जीके जीएस और करंट अफेयर में पचास, इस प्रकार से डेढ़ सौ प्रश्न पूछा जाएगा, तीन सौ नंबर का होगा, ठीक है। डेढ़ सौ प्रश्न तीन सौ नंबर का होगा। तो कुल मिलाकर दोस्तों आपको टॉपिक वाइज सिलेक्ट करके पढ़ना है और syllabus के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना है।
और बात कर ले दोस्तों कि पिछला जो इसका Cut-off था क्या था, vdo exam का जो पिछला Cut-off था इसके बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं vdo previous year cut off. इसमें आप देखेंगे जनरल का जो Cut-off गया था ये 211 नंबर गया था 300 में, 300 में 211 नंबर Cut-off गया था। ओबीसी का 205 नंबर गया था 300 में, एससी का 185 नंबर, एसटी का एक सौ अड़सठ दशमलव दो चार नंबर गया था 300 में, महिला का एक सौ अट्ठानवे नंबर गया था और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित का एक सौ सत्तासी नंबर गया था Cut-off 300 में, भूतपूर्व सैनिक का एक सौ बासठ नंबर, विकलांगजन में पीवी का 206 नंबर, पीडी का एक सौ सड़सठ नंबर, ओए का एक सौ नवासी दशमलव पाँच दो नंबर गया था 300 में। तो ये प्रीवियस ईयर का Cut-off था, इसी के अकॉर्डिंग इस बार भी Cut-off होगा। इसलिए आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए अच्छे से, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल के माध्यम से भी वीडियो की महत्वपूर्ण क्लासें चलाई जाएंगी, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, अब आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।